मनासर शहर में मानसुन ने दस्तक दी है वहीं सोंबार को सुबस से ही हुई गंतों तेज बारिष से शहर और ग्रमन शेत्र के भाटकिडी की नाले और रोग तर्वतर हो गए हैं कड़कों पर पानी बर गया है सुबार को सुबस से ही आस्मान में हलके बादल थे लेकिन अचानक शुरू हुई बारिष से मौसम में ठंड़ खुल गए मनासर शहर से लगे आसपास की गाउं में भी तेज बारिष हुई है पिछले कुछ दिनों से जारी उमस और गर्मी से राहत के लिए सभी को बारिष का अंतजार था शहर सेत शित्र में हुई तेज बारिष किसानों के चहर पर खुशी देखी जा रहे है वहीं तालाओ की नदी ने रास्ते रोग दिये हैं यह आने जाने वालों को बड़ी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है किसानों ने कहा है कि बारिष से रहत मिले है लेकिन है कि लंब समय से मनासा शेत्र को बारिष का अन्गुजार था जून का आधा महा गुजड गया लेकिन लोग बारिष को तरसते रहे लेकिन सोमबार को ही तेज बारिष से फसलो को लाब होगा मही मौस्तों विभाग के निस्तार आगामी दिनों में जीले में मानसून की बारिश होगी यह नजारा है ग्राम भाट केड़ी का सुबर से ही तेज बारिश के चलते नाले उफान पर है मनासर से बदिला गुज़र के रिपोर्ट